तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 8 chapter 1 rational number. तो पहले जब चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो आपको उसको Introduction जरूर पढ़ना चाहिए। Introduction से आपको चैप्टर के बारे में पता चलता है, आपका बेसिक क्लियर होता है और उससे आप आगे के सारे क्वेश्चन कर पाते हो। तो हम बात करते हैं पहले पॉइंट से कि रैशनल नंबर होते क्या हैं। तो रैशनल नंबर जो होते हैं, a number is called rational number if it can be expressed in the form of p by q। मतलब ऐसे नंबर जो आपके रैशनल फॉर्म में होते हैं, मतलब अपॉन के फॉर्म में होते हैं कि one upon two, three upon two something, ऐसे तरीके से जो नंबर होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम, रैशनल नंबर कहते हैं। एग्जाम्पल सामने आपके लिखेंगे कि examples one upon two, four upon three, seven, five upon seven, one, ये सब क्या है, रैशनल नंबर हैं। उसके बाद कुछ ऐसे नंबर्स भी हैं जो बिल्कुल बेसिक नंबर्स हैं, जो आज हम चैप्टर में सिर्फ बेसिक बात करेंगे। अभी चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं तो आप, आपको काफी इजीली समझ में आ जाएगा, और आपने अगर पहले नहीं पढ़ा है क्लास सेवन्थ या क्लास सिक्स में तब भी काफी इजीली आपको समझ में आ जाएगा। तो नेचुरल नंबर क्या होते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। All the positive integers from 1 to infinity is called natural number. तो डेफिनेशन इतनी खास नहीं है, अगर आपको सिंपल डेफिनेशन बोलूं तो मैं all countable number is called natural number. अब यहां मैंने काउंटेबल वर्ड का यूज करा है। काउंटेबल का मतलब क्या होता है कि ऐसे नंबर जो काउंटिंग में यूज होते हैं। आप जब भी काउंटिंग स्टार्ट करते हैं तो कैसे स्टार्ट करते हैं, 1 2 3 4, ना कि आप कहते हैं कि 0 1 2 3 4। 0 से कभी काउंटिंग स्टार्ट नहीं करते हैं हम, कभी हमेशा 1 से स्टार्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि नेचुरली ऐसा ही है। जब ओल्ड एज टाइम था, स्टोन एज टाइम था, तो कोई भी पर्सन जब कोई भी चीज गिनता था, फॉर एग्जाम्पल किसी के पास ढेर सारी लकड़ियां हैं तो वो लकड़ी कैसे गिनेगा, 1 2 3 4 ऐसे गिनेगा, तो 0 से स्टार्ट नहीं करेगा क्योंकि उस टाइम पर 0 एग्जिस्ट नहीं करता था। ठीक है, क्योंकि नेचुरली हमें नंबर्स ऐसे ही मिले हैं, 1 से स्टार्ट होता है। तो all the countable numbers are called natural number. तो नेचुरल नंबर जो हमें नेचर से मिले हैं, हमें प्रकृति से मिले हैं, सिंपल है। तो हम बात करते हैं होल नंबर्स की। तो होल नंबर्स क्या होते हैं? All the natural numbers including 0 are called whole number. तो होल का मतलब क्या होता है? मतलब पूरा, जो कोई चीज संपूर्ण होती है, पूरी हो जाती है। तो आपको जैसे बताया मैंने, नेचुरल नंबर वो होते हैं जो हमें प्रकृति से मिले हैं, कुदरत से मिल गए, नेचुरल है। जब किसी के पास कोई चीज नहीं होती, फॉर एग्जाम्पल स्टोन एज के टाइम पे कोई भी एक पर्सन है जिसके पास कुछ भी नहीं है, तो वो कैसे एक्सप्रेस करेगा कि उसके पास क्या है? तो वो कहेगा कि मेरे पास जीरो लकड़ियां हैं, जीरो या फिर जीरो बकरियां हैं, कुछ भी कह सकता है। तो जीरो का मतलब है कुछ नहीं। तो इस नंबर को इंट्रोड्यूस करा गया बाद में, तो वो क्या बन गया, सारे नंबर पूरे हो गए। पहले नंबर सिर्फ 1 से स्टार्ट था तो वो नेचुरल नंबर्स थे, लेकिन उसमें जीरो इंक्लूड करा गया, उसकी खोज करी गई आर्यभट्ट द्वारा, तो वो नंबर क्या बन गए, होल नंबर। मतलब अब नंबर्स पूरे हो गए, तो उसको बोलते हैं हम होल नंबर्स। उसके बाद इंट्रोड्यूस होते हैं बाकी नंबर्स, जैसे हम बोलते हैं इंटीजर्स। तो इंटीजर्स जो वर्ड है वो कहां से आता है? इंटीजर्स का मतलब भी क्या होता है, पूरा होता है, मतलब होल।
तो अब ये वर्ड कहां से है? ये ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। इसका मतलब ये होता है पूरा। तो क्या हुआ, फॉर एग्जाम्पल किसी को काउंट करना है ढेर सारी बकरियां, तो वो काउंटिंग स्टार्ट करेगा वन टू थ्री फोर, तो ये हो गई नेचुरली काउंटिंग। लेकिन किसी के पास कुछ भी बकरियां नहीं हैं तो वो क्या कहेगा कि मेरे पास जीरो बकरियां हैं। उसके बाद सपोज कोई भी इंसान बकरियों के कर्जे में है कि किसी ने उससे बकरी उधार ले रखी थी फिर उसकी गुम गई, तो वो कैसे कहेगा कि उसके पास कितनी बकरियां थी, क्योंकि अब उसके पास बकरी है नहीं, लेकिन उसने उल्टा उधार ली थी, तो वो यानी कि माइनस में है। तो इस टाइम पे माइनस के नंबर इंट्रोड्यूस होते हैं। तो अब हमारे पास क्या है, all negative numbers and positive numbers including zero are called integers. मतलब पॉजिटिव तो आ गए नेचुरल नंबर से, जीरो बाद में इंट्रोड्यूस करा गया बन गया होल नंबर, और फिर उसके बाद नेगेटिव नंबर्स आते हैं minus one, minus two, minus three, तो वो बन जाते हैं इंटीजर्स। तो तीन नंबर हो गए हमारे पास, नेचुरल, होल और इंटीजर्स। लेकिन चैप्टर है रैशनल नंबर, तो रैशनल नंबर की कुछ प्रॉपर्टीज हम डिस्कस कर लेते हैं, कैसी प्रॉपर्टीज की होती हैं। तो उसके बाद हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ rational numbers. तो रैशनल नंबर से हम पहले स्टार्ट करते हैं होल नंबर से, कि इसकी प्रॉपर्टीज कैसी होती हैं। प्रॉपर्टीज मतलब उसकी खासियत क्या होती है। क्लोजर प्रॉपर्टी की बात करेंगे तो क्लोजर प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है कि कोई भी नंबर, अगर होल की बात कर रहा हूं तो उसको प्लस, मल्टीप्लाई, डिवीजन या माइनस करने पर उसका आंसर जो रहेगा वो होल नंबर में ही रहेगा, मतलब वो क्लोज है, वो एक ही सेट के अंदर क्लोज है कि वो उसमें ही रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूं होल नंबर में एडिशन की, तो एडिशन में अगर आप किसी भी नंबर को प्लस करते हो, फॉर एग्जाम्पल कोई भी होल नंबर ले सकते हैं हम लोग, टू प्लस टू कितना होता है, फोर, तो फोर आया आंसर, फोर भी क्या है, एक होल नंबर ही है, यानी कि वो क्लोज है, बाहर नहीं गया कहीं और, मतलब प्लस करने पे इंटीजर नहीं आया, रैशनल नंबर नहीं आया, होल नंबर आया, तो वो क्या है, क्लोज रहा। ऐसे कोई और सा नंबर ले लो आप, फॉर एग्जांपल सिक्स प्लस जीरो सिक्स ही आ रहा है, तो सिक्स भी एक होल नंबर है, जीरो भी एक होल नंबर है, आंसर क्या आया, होल नंबर, तो ये भी क्या है, अब भी क्लोज है। कोई और सा नंबर ले लेते हैं, टेन प्लस सिक्स, सिक्स कितना आया, सिक्सटीन, तो सिक्सटीन भी एक होल नंबर है, यानी कि प्लस में ये क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करता है। उसके बाद हम बात करते हैं सब्सट्रैक्शन की। तो सब्सट्रैक्शन में क्या होता है कि आप किसी भी नंबर को माइनस कीजिए, ठीक है, टेन माइनस एट कितना आएगा, टू, तो टू एक होल नंबर है, यानी कि अभी ये क्लोजर है। इसका उल्टा कीजिए, एट माइनस टेन अभी कितना आएगा, माइनस टू, लेकिन माइनस टू तो होल नंबर नहीं है, इसका मतलब ये अब इंटीजर में पहुंच गया, तो अब ये क्लोजर में नहीं है, तो सब्सट्रैक्शन क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है। उसके बाद हम बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन की। तो मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है कि आप दो नंबर को मल्टीप्लाई कीजिए और अगर नंबर उसका होल नंबर मिलता है तो वो क्या है, क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करता है। तो किसी भी दो नंबर को मल्टीप्लाई कर लीजिए, लाइक थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन आ रहा तो क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा, तो ये क्या है, क्लोज्ड है। उसके बाद डिवीजन में बात कर लेते हैं कि दो नंबर को हम डिवाइड करते हैं, तो अगर हम थ्री डिवाइडेड बाय फाइव कर रहे हैं तो कितना आएगा, थ्री बाय फाइव, और थ्री बाय फाइव क्या है, एक रैशनल नंबर है, तो ये क्या है, क्लोज्ड नहीं है। तो शायद समझ में आएगा आपके कि होल नंबर क्या है, सिर्फ क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करता है एडिशन में और मल्टीप्लिकेशन में, सब्सट्रैक्शन और डिवीजन में ये क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है। उसके बाद हम बात करते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी ऑफ इंटीजर्स। तो इंटीजर्स को अगर आप प्लस करते हो तो कोई भी नंबर ले लो आप, तो हमेशा प्लस करने पर वो इंटीजर्स ही रहेंगे, कुछ भी नंबर ले लो आप, दैट मीन्स वो क्लोज्ड रहेगा। उसके बाद जैसा हमने प्रीवियस देखा कि आपने दो नंबर माइनस करें तो एक नंबर इंटीजर बन गया था, तो अब हम इंटीजर्स की बात कर रहे हैं तो इंटीजर्स में ही रहना चाहिए उसको। तो दो नंबर माइनस करो, फाइव माइनस सेवन कितना आएगा, माइनस टू, तो क्या है वो क्लोज्ड है। उसके बाद मल्टीप्लाई करने पर भी क्या आएगा, इंटीजर ही मिलेगा, तब भी क्या है वो क्लोज्ड है। लेकिन अगर आप डिवाइड करते हो तो डिवाइड करने पे क्या आएगा, वो रैशनल फॉर्म में आएगा और इंटीजर में नहीं आएगा। तो क्या है, इंटीजर डिवीजन के लिए क्लोज नहीं है, यानी कि वो क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है। तो सिंपल है, इंटीजर्स एडिशन सब्सट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन में क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करता है, लेकिन डिवीजन में वो नहीं करता है। उसके बाद हम बात करते हैं रैशनल नंबर की कि वो rational number closure property hold करता है या नहीं। तो पहला पॉइंट की, तो जब रैशनल नंबर को हम प्लस करते हैं तो प्लस में कोई सा भी आप नंबर ले सकते हैं कि आपने सपोज लिया है minus seven upon minus four upon seven plus six upon eleven, तो इसको सॉल्व करने पे क्या आता है, माइनस टू अपॉन सेवेंटी सेवन। तो कभी कभी क्वेश्चन में आपका आंसर ठीक आ सकता है और कभी कभी नहीं भी आ सकता है, मतलब वो रैशनल नंबर में शायद ना आए, क्योंकि कभी कभी कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं जिनका डेसिमल एक्सपेंशन जो होता है वो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन नॉन रिकरिंग होता है, तो ऐसे नंबर जो होते हैं वो रैशनल, रैशनल नंबर कैटेगरी में नहीं जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर क्या लिखा है, क्लोज्ड और नॉट क्लोज, दोनों हो सकता है, क्लोज्ड भी है और नहीं भी है, क्योंकि कुछ कुछ नंबर कर जाते हैं, कुछ कुछ नंबर नहीं कर पाते हैं। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं सब्सट्रैक्शन की। तो माइनस करने पर जो भी नंबर आएगा हमेशा वो क्लोज रहेगा, तो हमेशा वो एक रैशनल नंबर में ही आएगा, तो वो भी क्या है, क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करता है। मल्टीप्लाई करेंगे तब भी मल्टीप्लाई करने पे हमेशा रैशनल नंबर मिलता है, तो क्या मिलेगा हमें, क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करेगा। लेकिन डिवाइड करने में किसी भी नंबर को डिवाइड कर दो तो वो रैशनल फॉर्म में जरूर आती है, लेकिन तो तब क्या हो जाती है, क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करती है। लेकिन सिर्फ जीरो से डिवाइड करने पर आपको बताया मैंने कि वो अनडिफाइंड बताता है, नॉट डिफाइंड बताता है, डिफाइन नहीं हुआ तो वो क्या हो गया, नॉट क्लोजर। इस, इसलिए रैशनल नंबर डिवीजन में क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है, सिर्फ जीरो की वजह से। तो ये आपने समझ लिया क्लोजर प्रॉपर्टी के बारे में। हम बात करते हैं नेक्स्ट कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के बारे में। ये प्रॉपर्टी क्या कहती है हमसे कि अगर कोई भी नंबर का हम ऑर्डर चेंज करते हैं तो वो नंबर सेम रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूं एडिशन में तो थ्री प्लस टू क्या आएगा, फाइव, और टू प्लस थ्री क्या आएगा, फाइव। यानी कि ऑर्डर को चेंज कर रहा तो आंसर सेम रहेगा। अगर ऐसा होता है तो वो ये प्रॉपर्टी होल्ड करता है, अगर नहीं रहता है तो वो होल्ड नहीं करता है। तो ऑर्डर चेंज करने पर सेम आंसर मिला तो यस, ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है। उसके बाद हम बात करते हैं सब्सट्रैक्शन में। तो सब्सट्रैक्शन में ऐसा नहीं होता है। अगर आपने टेन में से एट माइनस करा है तो टू मिलेगा और एट में से टेन माइनस करा तो माइनस टू मिलेगा, यानी कि सेम आंसर नहीं मिला तो ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है। उसके बाद मल्टीप्लाई करने पर क्या होगा, दो नंबर को मल्टीप्लाई करो, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, दोनों का सेम आंसर आया तो क्या हो गया वो, यस, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है। उसके बाद है डिवीजन। तो डिवीजन में ऐसा नहीं होता है, टू को टेन से डिवाइड कर दो आपका आंसर अलग आता है, वन बाई फाइव आता है, और आप अगर डिवाइड करेंगे टेन को टू से तो फाइव मिलता है। तो दोनों में काफी चेंज है, ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है। ये बात हो गई होल नंबर की। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट नंबर की, इंटीजर्स की। तो इंटीजर्स में क्या होता है, प्लस करेंगे तो सिंपल सी बात है कि वो ऑर्डर में सेम आएगा, माइनस करने पर सेम नहीं आता, हम पहले बात कर गए हैं। मल्टीप्लाई करने पर भी सेम आएगा क्योंकि अभी हमने बात करी कि इंटीजर्स और होल नंबर ऑलमोस्ट सेम होता है, और डिवाइड करने पर सेम नहीं आएगा, यानी कि वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करता है। उसके बाद हम बात करते हैं rational numbers की। तो रैशनल नंबर में क्या होगा कि अगर प्लस करोगे तो हमेशा वो ऑर्डर में फर्क नहीं पड़ता है, आंसर सेम आएगा, तो भाई हाँ प्रॉपर्टी होल्ड करता है। माइनस में नहीं करता, जैसे हमने पहले बात कर लिया, मल्टीप्लाई में करता है अभी हमने देखा, और डिवीजन में नहीं करता है। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सेम है तीनों के लिए, होल नंबर, इंटीजर और रैशनल नंबर। मल्टीप्लिकेशन और एडिशन में होल्ड करता है प्रॉपर्टी, लेकिन सब्सट्रैक्शन और डिवीजन में होल्ड नहीं करता है। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अब इसमें क्या होता है, किसी भी तीन नंबर को हम ले सकते हैं या फिर चार नंबर को, बट हम तीन लेके चलेंगे, और उन तीनों में से अगर हम पहले शुरू शुरू में दो को सॉल्व करें, बाद में लास्ट में एक को सॉल्व करें, यानी कि यहाँ पर तीन का ऑर्डर चलता है कि पहले किसी दो को सॉल्व करना है, बाद में किसी तीसरे को सॉल्व करना है, ग्रुपिंग चलती है। अगर ग्रुपिंग के अकॉर्डिंग देखा जाए, अगर ग्रुपिंग का ऑर्डर चेंज करने पर सेम आंसर रहता है तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है। फॉर एग्जाम्पल तीन नंबर लिया हमने, three plus two plus five, तो पहले फाइव और टू को प्लस कर लो, फिर थ्री से प्लस कर दो, क्या आंसर आएगा, फाइव और टू सेवन, सेवन और थ्री टेन, सेम आंसर है। उसके बाद three plus two plus five कितना आएगा, अब भी वही आएगा टेन, यानी कि एडिशन में ये प्रॉपर्टी होल्ड करता है। सब्सट्रैक्शन में ऐसा नहीं होता है क्योंकि ऑर्डर चेंज करने पे नेगेटिव पॉजिटिव का फर्क आ जाएगा। तो मल्टीप्लिकेशन में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है या नहीं, तो अगर आप किसी भी तीन नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका ऑर्डर बदलने पर आंसर तब भी सेम रहता है। इसका मतलब क्या है कि मल्टीप्लिकेशन एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है, लेकिन डिवीजन में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन होल्ड करता है, सब्सट्रैक्शन और डिवीजन नहीं करता। ये हम पहले भी देख चुके हैं, इतना उसको याद करने की जरूरत नहीं है, जस्ट थोड़ा समझ समझाने की बात थी इसलिए समझा रहा हूं आपको मैं। ऐसे ही सिमिलर हम बात कर रहे थे होल नंबर की, अगर हम बात करें इंटीजर्स की, तो इंटीजर्स में भी सेम होता है, एडिशन में होती है होल्ड, मल्टीप्लिकेशन भी होती है, लेकिन सब्सट्रैक्शन और डिवीजन में नहीं होती है। सिमिलरली रैशनल नंबर में सेम ऐसी होता है, तो याद करने की इतनी जरूरत पड़ेगी भी नहीं क्योंकि सिंपल है, ठीक है। लेकिन बस पता होना चाहिए कि भाई ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या होती है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है, क्लोजर प्रॉपर्टी क्या होती है, इनके बारे में पता होना चाहिए होती क्या है। तो अब हम बात करते हैं आइडेंटिटी के बारे में। तो आइडेंटिटी क्या होती है, तो पहली चीज हम बात करते हैं रोल ऑफ जीरो। तो रोल ऑफ जीरो क्या है? जीरो क्या है? एक एडिटिव आइडेंटिटी है। आइडेंटिटी का मतलब क्या होता है कि कोई भी ऐसा नंबर जो आप प्लस कर दें, एडिटिव है ना, तो प्लस कर दें तो वो नंबर अपनी पहचान ना खोए, मतलब जैसा था वैसा ही रहे। तो अगर हम बात करते हैं एडिशन में, तो एडिशन प्रॉपर्टी कौन होल्ड करता है? जीरो। तो जीरो आप किसी भी नंबर में अगर ऐड करेंगे, फॉर एग्जांपल हम टू प्लस जीरो कर दें तब भी टू आएगा, जीरो प्लस टू करें तब भी टू आएगा। तो उसको करने पर हमेशा आंसर क्या आएगा? सेम आएगा, कोई भी चेंज नहीं होगा। ये थोड़ा मिसप्रिंट है, इसको अवॉइड करेंगे, लेकिन जीरो किसी भी नंबर में ऐड करने पर हमेशा वो सेम नंबर ही देता है। फाइव से करो जीरो प्लस फाइव आएगा, टेन से करो जीरो प्लस टेन ही आएगा, यानी कि टेन अपनी अपनी आइडेंटिटी बरकरार रखता है, वो अपनी आइडेंटिटी नहीं खोता है। तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है? जीरो, ठीक है। इसको हम बोलते हैं role of zero in numbers. उसके बाद बात करते हैं मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मतलब किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो उस नंबर को तो वो नंबर सेम टू सेम रहे। ऐसा कौन सा नंबर है? सिंपल वन। आप वन को किसी से मल्टीप्लाई कर दो वही नंबर आने वाला है। टेन वन ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, एट वन ज़ा एट, हमेशा सेम नंबर आएगा, यानी कि वो नंबर अपनी आइडेंटिटी नहीं खो रहा है। तो वन क्या है? मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होता है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आता है हमारे पास एडिटिव इनवर्स। तो एडिटिव इनवर्स क्या होता है कि इनवर्स हम उसको बोलते हैं दो ऐसे नंबर जिनको जोड़ने पर एडिटिव आइडेंटिटी आ जाए, यानी कि जीरो आ जाए, तो वो दो नंबर आपस में क्या होते हैं? इनवर्स होते हैं। यानी कि अगर हम फाइव की बात कर रहे हैं तो फाइव का एडिटिव इनवर्स कौन है? माइनस फाइव, मतलब उसका साइन बदल देना है, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस। अगर मैं माइनस टेन का बोलूँ तो कौन होगा? टेन, यानी कि उसको बस साइन पलट देने हैं तो क्या बन जाएगा? वो उसका एडिटिव इनवर्स बन जाएगा। उसके बाद एक पॉइंट और आता है जो यहाँ पर लिखा नहीं है, वो आता है आपका रेसिप्रोकल, यानी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ऐसे नंबर जिनको मल्टीप्लाई करने पर मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी मिलती है, यानी कि वन मिलता है। तो कौन से ऐसे नंबर्स हैं? जैसे अगर मैं फाइव की बात करूं तो फाइव को किससे मल्टीप्लाई करूं कि वन आ जाए। फाइव को वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा? वन आएगा। ऐसे ही अगर मैं अगर मैं एट की बात करूं तो कि एट से किसको मल्टीप्लाई करना है, तो एट को अगर मैं वन बाय एट से मल्टीप्लाई करूं तो वन आएगा, यानी कि एट का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कौन हुआ? वन बाई एट, और टेन का कौन हुआ? वन बाई टेन। किसी भी नंबर को बस पलट देना है, वन बाई टेन का कौन होगा? टेन, मतलब उसको पलट कर जो बनेगा तो उसको बोलते हैं हम रेसिप्रोकल, यानी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो ये हो गई चैप्टर की बात। अब हम बात कर लेते हैं इसकी थोड़ी समरी।
तो नंबर लाइन की बात कर लेते हैं, काफ़ी ये भी इंपॉर्टेंट है, आपने पहले भी पढ़ी होगी, उसको आपको पता ही होगा कि जो आपके पॉजिटिव नंबर्स होते हैं वो राइट हैंड पे होते हैं, नेगेटिव नंबर्स जो होते हैं लेफ्ट हैंड पे होते हैं, और बीच में कौन होता है, जीरो। तो समझते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर जो आपको ग्रीन नंबर्स दिख रहे हैं वो कौन से नंबर है, वो नेचुरल नंबर्स हैं। और जो ब्लैक दिख रहा है अगर उसको मैं ऐड कर दूंगा ग्रीन में तो क्या बन जाएगा, वो होल नंबर बन जाएगा। और ये सारे इंक्लूड कर दूं तो क्या बन जाएंगे, ये ये इंटीजर्स बन जाएगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि इस बीच में रैशनल नंबर कहाँ पर है, क्योंकि जो हमारे चैप्टर का हीरो है रैशनल नंबर, वो इसमें कहाँ पर है। तो उसकी अगर बात करूँ तो जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पर जीरो वन टू, तो इनके बीच में अगर इसको हम जूम करें तो ऐसा बन जाएगा। तो जीरो और वन के बीच में क्या है, छोटे छोटे ब्लॉक्स हैं, तो यही क्या है, रैशनल नंबर्स हैं। Like one by three, two by three, ऐसा आप कितने भी इसको डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर वन बाई फाइव यानी कि फाइव पार्ट में डिवाइड कर दो तो one by five, two by five, two by five बन जाएगा। यानी कि इनके बीच में ही क्या है, रैशनल नंबर आते हैं, कितने भी आप निकाल सकते हैं। उसके क्वेश्चंस भी आते हैं कि आपको रैशनल नंबर्स को फाइंड करना होता है, तो कैसे करेंगे वो हम बात करेंगे एक्सरसाइज में। लेकिन ये था इंट्रोडक्शन, तो होप ये समझ में आ-, आया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताओ, तो इसको थोड़ा और बेटर वे में, थोड़ा और ईजीएस्ट वे में समझाने की कोशिश करेंगे। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर आपको इसके बारे में और जानना है और भी ऐसी इंट्रोडक्शन चाहिए अलग अलग चैप्टर्स के, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए ताकि मैं उस पर बना, वीडियो बना पाऊँ। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.